को से नमष्कार बच्चो सर्व नाम क्या होता है यह प्रोनाम क्या होता है इस पे फोड़ी सी रौशनी डालते हैं जिन शब्दों का प्रियोक संगय के स्थान पर किया जाता है '' database'' और याा फिर दूसरे शब्दों में अगर हम इसकी leagnet audience जानने की कोशिश करें तो यह है कि सर्व नाम उस विकारी शब्द को कहते हैं जो पूर्व परस पर संबंद से किसी भी संग्या के बदले में लगाया जाता है यह सर्व शब्दों में अगर हम कहें तो सर्व याने सब नामों ठीक है यह संग्याओं के बदले या कोई भी ना इसका प्रयोग संग्या के सथान पर किया जाता है। आईए देखते हैं कैसे। ठीक है, राधा सात्वी कप्षा में पढ़ती है, वह पढ़ाई में बहुत तेज है, उसके सभी मित्र उससे प्रसंद रहते हैं, वह कभी भी स्वयम पर घमंड नहीं करती, वह अपने माता पिता का आदर करती है, आपने देखा कि उपर लिखे अनुछेद में राधा के इस् कहा जाता है, मैं, तू, वह, कोई, आप, ये, वे, हम, तुम, कौन, क्या, जो, सो, उसका आदी सर्वनाम शब्द हैं, अन्य सर्वनाम शब्द में इन्हीं शब्दों से बने, जो लिंग, वचन, कारक की दिर्ष्टी से अपना रूप बगलते हैं, जैसे राधा निर्थे क करती है, इसमें आप सभी जगे, आप अपना ये है, इसका, इस, वह, उस, उसका के साथ उप्योग कर सकते हैं, ठीके, अन्य उधारन हम लेते हैं, सुभाश एक विध्यारती है, ठीके, सुभाश के स्थान पर आप क्या कर सकते हैं, वह, उस, उस, उसे, एक विध्यारती है इस तरह से भी आप शब्दों को उप्योग में ला सकते हैं ठीके वह की जगे आप सुभाश रोजी स्कूल जाता है उसके पास सुन्दर बसता है उसे गुभूना बहुत पसंद है इन सब शब्दों को उप्योग में ला सकते हैं इनके भी भेद होते हैं बचों वे भेद कितने प्रकार के हैं देखें पुरुष वाचक सर्वनाम निश्चे वाचक सर्वनाम और निश्चे वाचक संबंध वाचक प्रश्न वाचक और निज वाचक सर्वनाम होते हैं इसको हम देखते हैं, डेफिनेशन में, कि पुरुष वाचक किसे कहते हैं, सर्वनाम किसे कहा जाता है, जिन सर्वनाम शब्दों से व्यक्ति का बोध होता है, उन्हें पुरुष वाचक सर्वनाम कहा जाता है, बोलने वाले, सुनने वाले, तथा जिसके विशे में बात होती उनके लिए अगर ये सर्वनाम पुरुषवाचक सर्वनाम कहलायते हैं ठीक है दूसरे में पुरुषवाचक सर्वनाम पुर्षो इस्त्रिया पुरुष के नाम के बदले आता है मैं आता हूँ तुम जाते हूँ वह भागता है तो कि मैं वह और तुम पुरुषवाचक सर्वनाम है ठीक है अब इसमें भी तीन प्रकार होते हैं बचो उत्तम पुरुषवाचक मध्यम पुरुषवाचक और अन्य पुरुषवाचक उत्तम पुरुषवाचक क्या होता है ब जैसे कि आप देख सकते हैं जिन सर्वनामों का प्रयोग बोलने वाला अपने लिए करता हो यानि कि मैं फर्स्ट पर्सन करता हो वो कहलाता है जैसे कि उधारन मैं स्कूल जाओंगा हम मत्दान नहीं करेंगे ये कविता मैंने लिखी बारिश में हमारी पुस्तकें भीग गए मैंने उसे धोका नहीं दिया अब आता है मध्यम पुरुष यानि कि सेकिंड पर्सन जिन सर्वनामों का प्रयोग सुनने वाले के लिए किया जाता हो उन्हें मध्यम पुरुष वाचा कहते हैं जैसे तू तुम तुम्हें आप तुम्हारे तुमने अपने आदी उधारन के बतार पे तुमने ग्रह कारी नहीं किया तुम सोजाओ तुम्हारे पिता जी क्या काम करते हैं तू घर देर से क्यों पहुचा तुमसे कुछ काम है और अन्य पुरुष यानि कि थर्ड परसन अगर हम बात करते हैं आप लोगों यह सब चीज़ें संस्क्रित में पढ़ी हों कि बच्छों जिन सर्व नाम शब्दों का प्रयोग किसी अन्य वैक्ति के लिए किया जाता हूं उन्हें अन्य पुरुष वाचत कहा जाता है यानि कि थर्ड परसन के लिए हम किसी और की बात किसी तीसरे वैक्ति को बता रहे हों तब ठीडिक है वे यह वह इनका इन्हे उ पहीं आया था उसे कुछ मत कहना उन्हें रोको मत जाने दो इनसे कहिए अपने घर जाए ठीक है यह थर्ड परसन को हम इस पारी में बात में बता रहे हैं दूसरा था निश्चे-वाजक सर्वनाम जिस से हमें किसी निश्चिता का बोध होता हूं, ठीक है, सर्वनाम के जिस रूप में हम किसी भी बात या वस्तु के निश्चित रूप देख लेते हैं, कि ये निश्चित है, फिक्स्ड हो, ठीक है, जिस सर्वनाम से वक्ता के पास दूर, कि किसी भी वस्तु के ब ठीक है उसे निश्चेवा तक कहा जाता है यह वह ये वे आदी ठीक है तनुझ का छोटा भाई आया है यह बहुत समझदार है ठीक है किशोर बाजार गया था वह लौट आया है यहाँ पे वह जो है वह सर्वनाम है लेकिन यहाँ पे किशोर एक फिक्स व्यक्ति के बारे में उसे निश्चेवाचक सर्वनाम कहा जाता है अनिश्चेवाचक की बात होती है तो नाम से ही पता चल रहा है कि अनिश्चे निश्चे जिसको हम नहीं कर पाएं जो निश्चित ना हो जिस सर्वनाम शब्द से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध ना होता हो उस जैसे अनिष्चे वाचक सर्वनाम कहाता है जैसे कोई कुछ किसी आदी से जैसे मोहन आज कोई तुस्से मिलने आए था तो कोई भी हो सकता है उसके चाचा मामा नानी नाना अंकल काका कोई भी पानी में कुछ गिर गया है अब कुछ गिर गया है कुछ भी हो सकता है दूद भ हो सकता है या फिर कुछ भी जैसे तुम कह सकते हो कि मुझे रसना गोलना है तो रसना का पाउडर भी गिर सकता है यहां कोई और कुछ व्यक्ति और वस्तु का अनिश्चे बोध कराने वाले अनिश्चे सर्वनाम, सर्वनाम है संबंद वाचक, सर्वनाम जिससे हमें, जैसे नाम से आपको पता चल रहा है, संबंद जिस चीज़ को जोडता हो, संबंद हमें जहां दिखाई देता हो जिन सर्वनाम शब्दों को दूसरे सर्वनाम शब्दों से संबंद का ग्यात होता हो, वहाँ पे वो शब्द वत्यों को वाक्यों को अगर जोडते हैं, तो उनमें संबंद सर्वनाम कहा जाता है, संबंद वाचक, दूसरे शब्दों में अगर हम कहें, तो जो सर्वनाम वाक्य में प्रियोगत किसी अन्य सर्वनाम से संबंदित हो, उन्हें संबं वैसा एक तहली के दो पहलू हैं जिसकी लाठी उसकी भैस ठीबिAfter H उप्युकत्वा क्यों में वैसा का सम्बंद जैसे के साथ है और उसकी के साथ उसकी भैस और जिसकी राठी वाला जो शब्द है जिसकी के साथ हमें उसकी है ठीक है प्रशन वाचक सर्वनाम प्रशन वाचक जो सर्वनाम सवाल पूछने के लिए प्रियुक्त होते हैं जैसे क्यों, कौन, क्या, किसने, आदी ठीक है अगर हम देखते हैं सर्वल शब्दों में भी कहा जाए जिसमें हमें प्रशन पूछता हुआ नजर आए उस शब्द को हम क्या कहेंगे प्रशन वाचक नाम से ही बच्चों पता चलता है कि ये प्रशन वाचक ही है तोकरी में क्या रखा है? क्योंकि प्रशन पूछा गया है भई हमसे बहर कौन खड़ा है तुम क्या खा रहे हो इसमें कौन क्या प्रयोग जो है प्रशन पूछने के लिए क्या आगया है अब तेको लास्ट है जो निजवाचक सर्वनाम, निज़ का अर्थ होता है अपना और वाचक का अर्थ होता है बोध, यानि कि अपने पन का बोध कराने वाला जो है उसे निजवाचक सर्वनाम कहा जाता है, इस प्रकार का सर्वनाम जैसे कि मैं आगे बताती हूं, सर्वनाम शब्दों का प्रियोग करता के साथ में अपने पन का ग्यात कराने वाले उसे निजवाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे कि अपने आप नीजी खुद का